तो दोस्तों गुड मॉनिंग स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे यूटूब चैनल वेस्टीज टीम एक्शन में और आप इस वीडियो में देखने वाले हैं वेस्टीज स्पारूलना की जानकरी तो वेस्टीज इस पारूलना क्या है कैसे उसे यूज करना है क्यों हमे जिन्होंने प्लक्त चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है एक बर चाणकर लाल वुटन दबा का सब्सक्राइब कर लोमें वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें चैनल दोस्तों अब हमबात करेंगे हमारे पावर्फलिज प्रॉडक्त के बारे में जिसका नाम है इसे खाने की तरह इस्तेमाल करते हैं इसे अपने साथ अंत्रिक्ष में लेके जाते हैं इसके अंदर प्रोटीन हैं अमीनो एसीड है विटामिन से मिनरल से इसे फ्यूचर फूड फॉर अर्थ का गया है अगर आपको लगता है कि सुबा से शाम तर काम करके आप ठक जाते हैं स्कीन प्रॉब्लम एनीमिया एलर्जी इत्यादी में आप इसे ले सकते हैं इस पैरलना के अंदर बहुत सारे वाइटल नूट्रियंस हैं जो हमारी रोज मर्रा की बीमारियां जैसे सर्दी जुखाम इंफ्लमेशन बच्चों में था कावर्ड सरदर्द इन सब को कंट्रोल करने में हमारी मदद करता है क्या क्या है इसके अंदर पहला इसके अंदर प्रोटीन है 55 से 77 परसेंट तक दूसरा अठारा तरीके के 18 टाइपस ओप एसेंसियल अमीनो एसीड इसके अंदर होते हैं जो कि हमारे सरीर के रोग पतिरोदक प्रणाली को अच्छा करने में मदद करते हैं तीसरा गाजर के मुकाबले दस गुना मीटा कैरोटिनिस में मिलता है जो आपकी आखों और तुचा के लिए बहुत ज़रूरी है चोथा इसके अंदर जी एले गामा लिनोलेनिक एसीड होता है जो कि बहुत ही दुरलब है यह हमारी स्किन की प्राब्लम को दूर करता है बालों के लिए भी उप्रोगी है पांचवा एंटी ओक्सिडेंट यह हमारे स्रीर की गंदगी को निकालने का काम करता है यह स्रीर को ओक्सिडेंटल डेमेज से बच चाता है छटा, फाइटो सैनिन, ये सरीर के फ्री रेडिकल को खतम करता है, इंफ्लमेशन यानि सूजन को खतम करता है और इम्मुनिटी को बढ़ाने में हमारी मदद करता है, शातों पॉइंट, किसी भी तरह की ऐलर्जी को खतम करता है, अगर किसी को बार बार सर्दी जुखाम होता है, अलर्जी होती है, और वो स्पारूलना खाना सुरू करता है, तो ये स्पारूलना उस कॉंसेप्ट को खतम करता है, जिससे ये प्राबलम बार बार होती है, अठ्वीं पॉइंट, बेनिफेसियल इन एनेमिया, खून की कमी, जिन लोगों में खून की कमी है, उध्यान से सुने, इसमें आइरन बहुत ज्यादा मातरा में है, जो कि खून की कमी को दूर करने में हमारी मदद करता है, इसके अंदर क्लोरफिल है, जो कि रेड ब्लड सेल को बनाने में मदद करता है, इसके लेने के क्या क्या बेनिफिट हैं, आए जानते हैं, फर्स्ट जेनरल वीकन फटीग, अर्ली एजिंग, सेकेंड स्किन प्रॉब्लम, एक्ने और ड्राय स्किन, थर्ड डाइबेटीज, फोर्थ एनेमिय, फिप्त मेमरी लॉस, सिक्स्थ पूर विजन, सेवन हाइपर एसिडिटी, एड अलसर, यह आप उन सारी चीजों में से ले सकते हैं, यह एक कम्प् के doze क्या है? एक या दो कैपसुल, दिन में आप दो बार ले सकते हैं, आप इससे कभी भी ले सकते हैं, खाने से पहले, यह बाद में कभी भी, लेकिन, अगर आपको ऐसा लगता है, कि इसको खाने के बाद्या बाद को, गैस बन रही है, ऐसीडिटी बन रही है, तो आप इ से इस पॉइंट को भी देखें पहला है अगर हाइपर थाराइड की वज़ा से वजन कम हो रहा है तो वहां पर उनकी कंडिशन को समझ कर तब यह डॉक्टर की सला के बाधी से देना चाहिए दूसरा है पॉइंट सी फूड सी फूड दोस्तों ध्यान रखें अगर किसी की है तो आपको यह एलर्जी कर सकता है तो ऐसे लोग इसको सोच समझ कर ही लें नहीं तो आपकी एलर्जी बढ़ सकती है तिसरा पॉइंट है हाई फिवर तेज बुखार में हो सकता है कि आपको इस पैरूलिना लेने पर एसीड बने यह आपके पेट में दर दो तो आपको य हाई फिवर में नहीं लेना है चोधा पॉइंट है यूडिक एसीड एंड किड्नी डिसॉडर यूडिक एसीड और किड्नी डिसॉडर में इसको बहुत ही सोच समझ कर या डॉक्टर की सला पर ही लें या बिल्कुल ना लें पांचवों पॉइंट है प्रेगनेंसी या लैक ने में वह लोग है जो वेश्टीज के स्पार्व लेना का इस्तिमाल करते हैं यहां पर आपको मिलता है डॉबल के पॉटेक्शन तु अवाईड एनी काइन्ट ओफ कन टामिनेशन इसके अनदर जो डॉबल पार पोटेक्शन है जो कि किसी भी तरह के दूस्री करण या महल को दूर करता है लॉंग सेल्फ लाइफ ओफ एटीन मॉंथ अठरा महिने की आपको इसमें सेल्फ लाइफ मिलती है तो दोस्तों आज यह कंप्लीट सब्लीमेंट लेना शुरू कीजिए हमारे दिये गए नंबरों पर कॉल करके या फिर हमें इमेल करके भी आप इसे प्राप् तो आप इसे लाइक और शेयर जरूर करें अगर आपने हमारे अभी चैनल को वेश्टी टीम एक्शन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकोन जरूर दबाएं जिससे आपको हमारे साइल लेटेस वीडियो के अबडेट मिलती तो मिलते हैं किसी और वीडियो में तब तक के लिए विश्यू विल थैंक यू फॉर वाचिंग